Hello everyone, welcome again to learn with Ditiman. आज हम करने वाले हैं स्किनर का सक्रिय अनुबंधन सिद्धांत, Skinner's theory of operant conditioning. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर आपसे क्वेश्चन जो है वो पूछा जाता है। इसके अलावा जो शिक्षण विधियां हैं वहाँ पर भी स्किनर की थ्योरी जो है वो काम आती है, जहाँ हम क्रियात्मक अनुसंधान की बात करते हैं और इसके अलावा रेखीय शाखीय अनुबंधन की बात करते हैं, वहां पर स्किनर की थ्योरी जो है वो यूज होती है। तो बिल्कुल बेसिक से चलेंगे हम, स्टार्टिंग से एंड तक पढ़ेंगे। स्किनर ने जो थ्योरी दी है उसका शिक्षा में क्या यूज है इस पर भी हम डिस्कस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। स्किनर यूएसए के थे, यानी अमेरिकन मनोवैज्ञानिक थे। जिस तरह हमने देखा थॉर्नडाइक का उद्दीपक अनुक्रिया का सिद्धांत, जिसमें थॉर्नडाइक जो थे वो भी अमेरिकन मनोवैज्ञानिक थे, उसी तरीके से स्किनर जो थे वह भी अमेरिकन मनोवैज्ञानिक थे। यह व्यवहारवाद का अध्ययन इन्होंने किया है क्योंकि इन्होंने अपने प्रयोग जो हैं वहां पर क्या दिखाया है, व्यवहार दिखाया है, ठीक है, बिहेवियर दिखाया है, तो इसीलिए ये व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक कहे जाते हैं। स्किनर की दो बुक्स हैं जिनके नाम आपको याद रखने हैं, बिहेवियर ऑफ ऑर्गेनिज्म और दूसरी बुक का नाम है वर्बल बिहेवियर। तो इनके नाम भी आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। स्किनर का जो सिद्धांत है सक्रिय अनुबंधन का सिद्धांत, इसके अन्य नाम भी हैं। सक्रिय अनुबंधन सिद्धांत तो है ही इनका, ऑपरेंट कंडीशनिंग थ्योरी। उसके बाद इसे अनुक्रिया उद्दीपक सिद्धांत भी कहा जाता है, रिस्पॉन्स स्टिमुलस थ्योरी, क्योंकि जहां हमने थॉर्नडाइक में देखा तो उनकी जो थ्योरी थी उसमें स्टिमुलस जो है उसको दिखाकर और उसके बाद रिस्पॉन्स किया जाता था, लेकिन स्किनर के थ्योरी में हम देखते हैं उसके अपोजिट, थॉर्नडाइक के अपोजिट, कि इन्होंने सबसे पहले रिस्पॉन्स और उसके बाद स्टिमुलस जो है उसको दिखाया है, इसीलिए इनकी थ्योरी को रिस्पॉन्स स्टिमुलस थ्योरी कहते हैं, अनुक्रिया उद्दीपक सिद्धांत कहते हैं। तो इस चीज को आपको याद रखना है कि आर एस थ्योरी किसकी है, स्किनर की, और एस आर थ्योरी किसकी है, थॉर्नडाइक की, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, इनके सिद्धांत को नैमित्तिक अनुबंधन सिद्धांत भी कहा जाता है, इंस्ट्रूमेंट कंडीशनिंग थ्योरी, क्योंकि स्टिमुलस जो है उसे नहीं दिखाकर सबसे पहले जो है वो क्रिया करवाई जाती है, ठीक है, उसके बाद ही उसे कुछ प्राप्त होता है। नेक्स्ट हम प्रयोग कर देखेंगे, वहां पर हमें और अच्छे से समझ में आएगा। प्रोग्राम लर्निंग थ्योरी, यहाँ पर स्पेलिंग जो है थोड़ी सी मिस्टेक है। प्रोग्राम लर्निंग थ्योरी जो है इस थ्योरी को कहा जाता है, क्योंकि मैंने बताया कि स्किनर का जो सिद्धांत है वो इतना इंपॉर्टेंट है क्योंकि शिक्षा में इसका यूज किया गया है, तो शिक्षा में इसका यूज किया गया है इसीलिए इसे प्रोग्राम लर्निंग थ्योरी भी कहा जाता है। क्योंकि जैसे हम कोई भी कार्य करते हैं, सपोज कंप्यूटर पर हम कोई भी वर्क करते हैं और उसके बाद जो है वो नए नए स्टिमुलस जो है वो दिखाई देते हैं, तो इसीलिए इसे प्रोग्राम लर्निंग भी कहा जाता है। आर एस थ्योरी कहते हैं, ये हम देख चुके हैं, इसीलिए इसे आर टाइप अनुबंधन भी कहा जाता है। रिस्पॉन्स टाइप अनुबंधन जो है वह भी कहा जाता है, इसे आपको याद रखना है। थॉर्नडाइक की विपरीत सिद्धांत है, बिल्कुल थॉर्नडाइक ने एस आर थ्योरी दी है, वहीं पर स्किनर देते हैं आर एस थ्योरी। पुनर्बलन और अनुक्रिया पर बल, सबसे ज्यादा फोकस जो है वो स्किनर किस पर करते हैं, सबसे ज्यादा फोकस करते हैं पुनर्बलन पर करते हैं और दूसरा करते हैं अनुक्रिया पर, यानी रिस्पॉन्स पर सबसे ज्यादा वो बल देते हैं। तो एग्जाम में कई बार पूछा गया है कि ऐसे कौन से व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक हैं जिन्होंने अपने सिद्धांत में पुनर्बलन और अनुक्रिया पर बल दिया है, तो आपको ध्यान रखना है वो है स्किनर। आर एस थ्योरी जो है वो किनकी है, आपका आंसर होगा स्किनर। इसके अलावा शिक्षा में सबसे ज्यादा प्रयोग करने वाले व्यवहारवादी सिद्धांत कौन है, वहां भी आपका उत्तर क्या होगा, स्किनर। सक्रिय अनुबंधन क्या है, चलिए अब हम जानते हैं सक्रिय अनुबंधन क्या है। जो व्यवहार जानबूझकर किया जाता है जबकि व्यवहार के अन्य विकल्प मौजूद हैं, व्यवहार के अन्य विकल्प मौजूद हैं फिर भी वो व्यवहार जानबूझकर किया जा रहा है तो उसे कहा जाता है सक्रिय अनुबंधन। नेक्स्ट है, हमने बात की थी इनके सिद्धांत के नाम में नैमित्तिक अनुबंधन आया है, तो ये नैमित्तिक अनुबंधन क्या है, किसी पर्टिकुलर स्थान पर जाकर व्यवहार करना, यानी उसके लिए कोई भी यदि व्यवहार करवाया जा रहा है तो उसके लिए एक निश्चित स्थान है, वहां पर उसे जानबूझकर वो व्यवहार करवाया जा रहा है तो उसे कहते हैं नैमित्तिक अनुबंधन। जैसे कि मोबाइल हो गया, रिमोट हो गया, रेडियो हो गया। जब हम मोबाइल चलाते हैं तो हमें पता है कि कौन से बटन पर जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो हमारे प्रोग्राम जो है वो स्टार्ट हो जाते हैं। यदि आपको यूट्यूब चैनल चलाना होता है तब भी आपको पता होता है कि किस पर, किस ऐप पर जाकर आपका यूट्यूब स्टार्ट होता है। वहीं रिमोट में भी इस तरीके के फंक्शन होते हैं कि यदि आपको जो भी चैनल चल रहा है उसके नेक्स्ट चैनल जो है जो चलाना है तो वहां पर एक जो आपको दिखाई देता है बटन, जैसे ही क्लिक कर देख रहे हैं आप चैनल, वो आ जाता है। इसी तरीके से रेडियो में होता है। तो ये क्या होता है, ये किसी पर्टिकुलर स्थान पर जाकर जो व्यवहार किया जाता है उसे नैमित्तिक अनुबंधन कहते हैं। जबकि हमने जाना सक्रिय अनुबंधन क्या होता है कि व्यवहार को जानबूझकर किया जाता है, जबकि व्यवहार के अन्य विकल्प मौजूद हैं।
चलिए, जो स्किनर की थ्योरी है उसमें आपको ये ध्यान देना है कि पुनर्बलन और अनुकरण पर बल दे रहे हैं कौन? स्किनर। लेकिन केवल यदि अनुकरण इमिटेशन की बात करें तो वहां पर हम याद रखेंगे बांडुरा जो हैं, जिन्होंने सामाजिक अधिगम का सिद्धांत दिया है, हम नेक्स्ट उसको पढ़ेंगे बांडुरा के सिद्धांत को, तो वहां वो केवल इमिटेशन की बात करते हैं, ठीक है। तो पुनर्बलन के साथ यदि अनुकरण पर बल देते हैं तो आंसर होगा स्किनर, और केवल अनुकरण की बात यदि होगी तो बांडुरा जो है वो करते हैं। स्किनर का प्रयोग देखते हैं। स्किनर ने दो प्रयोग किए थे, एक चूहे पर प्रयोग किया था 1938 ईस्वी में, दूसरा प्रयोग उनका था कबूतर पर 1943 ईस्वी में। जो चूहे पर प्रयोग किया था उसका नाम उन्होंने रखा था स्किनर बॉक्स, ठीक है। देखिए एग्जाम में इस तरीके से आता है कि स्किनर बॉक्स में जो प्रयोग किया था स्किनर ने वो किस पर किया था, तो वहां आप कबूतर नहीं करेंगे, वहां करेंगे चूहे पर। चूहे पर जो किया था वो स्किनर बॉक्स में किया था, जबकि पिजन पर, पिजन बॉक्स में जो किया था वो कबूतर पर किया था। डेट याद रखनी है, चूहे पर 1938 ईस्वी में किया था और कबूतर पर 1943 ईस्वी में किया था। इस तरीके से एक जो स्किनर बॉक्स था उसमें एक भूखे चूहे को, ठीक है, भूखे चूहे को रखा गया था। उसी तरीके से पिजन बॉक्स में भी एक भूखे कबूतर को रखा गया था। देखिए इनका भूखा होना बहुत जरूरी था, यदि ये भूखे नहीं होंगे तो इनका जो चालक या अंतर्नोद जो होता है भूख, तो वह उनको कार्य करने को प्रेरित नहीं करेगी। जिस तरीके से थॉर्नडाइक में बिल्ली को भूखा रखा गया था लेकिन उसको सबसे पहले खाना दिखा दिया था, यहाँ पर स्किनर इनको भोजन नहीं दिखाते हैं, वो सिर्फ कार्य करने के लिए उनको प्रेरित करते हैं। स्किनर के प्रयोग में पहले अनुक्रिया होती है, फिर उद्दीपक की प्राप्ति होती है। जैसे ही चूहा बॉक्स के अंदर आजाद घूमता है तो उसे एक आवाज आती है। पर्टिकुलर पॉइंट पर पैर रखने से तो उसे भोजन मिलता है। जब वो बार-बार सक्रिय रूप से घूमने पर आवाज यानी जानबूझकर की गई आवाज यानी सक्रिय अनुबंधन सुनाई देती है, भोजन मिलता है, तो वह इस चीज को सीख जाता है। अब वो भोजन देखकर नहीं बल्कि वो जो एक पर्टिकुलर पॉइंट पर उसका पैर बार-बार रख जाता था और पैर रखने से ही उसका जो आवाज आती थी और भोजन उसको प्राप्त हो जाता था। यहाँ पर भोजन उसको नहीं दिखाया गया। जबकि थॉर्नडाइक में क्या हुआ था, बिल्ली ने सबसे पहले उद्दीपक देखा, सबसे पहले भोजन को देखा, उसके बाद ही उसने अनुक्रिया की। यहाँ पर चूहा है और पिजन है, दोनों ही पहले वर्क करते हैं, अनुक्रिया करते हैं, उसके बाद उन्हें उनके कार्य के लिए क्या मिलता है, पुनर्बल मिलता है, उन्हें उनके कार्य के लिए जो प्रोत्साहन मिलता है, उन्हें भोजन मिलता है। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है स्किनर और थॉर्नडाइक के। एक किया है अनुक्रिया व्यवहार यानी रिस्पोंडेंट बिहेवियर, दूसरा किया है सक्रिय व्यवहार। अनुक्रिया व्यवहार क्या है यानी एस टाइप अनुबंधन और सक्रिय व्यवहार आर टाइप अनुबंधन।
एस टाइप अनुबंधन जिसमें उद्दीपक के आधार पर अनुक्रिया होती है, ठीक है। अब स्किनर कौन से व्यवहार की बात करते हैं? स्किनर बात करते हैं सक्रिय व्यवहार की बात करते हैं, क्योंकि उनके सिद्धांत जो है वो आर टाइप अनुबंधन पर ही आधारित है। और जो एस टाइप अनुबंधन पर आधारित है वो किसका है? वो पैवलोव का है, क्योंकि एस टाइप यानी कि रिस्पॉन्ड बिहेवियर उद्दीपक के आधार पर अनुक्रिया करता है। कौन करता है? जो पैवलोव ने कुत्ते के ऊपर जो व्यवहार किया था वो किस आधार पर किया था? एस टाइप अनुबंधन के आधार पर किया था, यानी पहले उसने अनुक्रिया की थी। जबकि सक्रिय व्यवहार के ऊपर आधारित है स्किनर की थ्योरी आर टाइप, क्योंकि स्किनर ने जो प्रयोग किया वहां पर सबसे पहले रिस्पॉन्स हुआ, वहां पर सबसे पहले अनुक्रिया हुई, कार्य किया गया चूहे के द्वारा, उसके बाद ही उसे उसका फल मिलता है। तो यहाँ पूछा जा सकता है कि अनुक्रिया व्यवहार पर आधारित प्रयोग किसने किया, तो पैवलोव ने किया, और सक्रिय व्यवहार पर आधारित प्रयोग किसने किया, तो स्किनर ने किया। नेक्स्ट हम बात करेंगे पुनर्बलन। जिस पुनर्बलन और अनुकरण की बात स्किनर करते हैं तो पुनर्बलन क्या है, चलिए देख लेते हैं। टाइप ऑफ रीइंफोर्समेंट। पुनर्बलन जो है वो भी दो प्रकार के होते हैं, एग्जाम में कई बार ये पूछा गया है। सबसे फर्स्ट है सतत पुनर्बलन और उसके बाद है आंशिक पुनर्बलन, जिसे कहा जाता है विरामी। ठीक है, सतत पुनर्बलन क्या होता है? बच्चे को एक के बाद एक चॉकलेट लगातार देना यदि उसने अच्छा कार्य किया हो। सपोज एक बच्चा है और वो बार बार अच्छा कार्य करता है तो हम उसे बार बार चॉकलेट देते जा रहे हैं, देते जा रहे हैं, लेकिन एक सीमा के बाद बच्चा जो है उसका जो ये पुनर्बलन है उसको लेने में उसको इतना अच्छा महसूस नहीं होगा, क्योंकि उसे पता चल जाएगा कि वह जो कार्य कर रहा है उसके बाद उसे चॉकलेट ही मिलेगी। लेकिन जो आंशिक पुनर्बलन है यानी विरामी, इसमें क्या होता है कि बच्चे ने कुछ अच्छा कार्य किया, उसके बाद उसे पुनर्बलन की प्राप्ति हुई, कुछ समय के बाद यानी बीच में विराम देने के बाद फिर वह कोई अच्छा कार्य करता है तो पुनर्बलन जो है उसे दूसरे रूप में प्राप्त होता है। तो सतत पुनर्बलन की अपेक्षा जो आंशिक पुनर्बलन है, जिसे विरामी पुनर्बलन कहा जाता है, ये सबसे बेस्ट पुनर्बलन माना जाता है। तो एग्जाम में पूछा जा सकता है पुनर्बलन कितने प्रकार के होते हैं, सतत पुनर्बलन और आंशिक पुनर्बलन, जिसमें सबसे बेस्ट जो होता है वो कौन सा होता है, आंशिक पुनर्बलन होता है, क्योंकि यहाँ पर जो बीच में ब्रेक देकर और उसके बाद उसे जो पुरस्कार प्राप्त होता है, जो पुनर्बलन उसे प्राप्त होता है, वही अच्छा माना जाता है, जबकि सतत पुनर्बलन इतना अच्छा नहीं माना जाता है। आंशिक पुनर्बलन ज्यादा कारगर है सतत पुनर्बलन से, ये हमने देखा। स्किनर ने कुछ कीवर्ड जो है वो यूज किए, तो उनको भी हम देख लेते हैं कि कौन-कौन से वर्ड जो हैं जिनका अर्थ हमें मालूम होना चाहिए। फर्स्ट है अंतर्नोद यानी ड्राइव, जिसे चालक या प्रेरक भी कहते हैं। जब हम अभिप्रेरणा पढ़ेंगे तो वहां पर भी हम इन शब्दों का यूज देखेंगे। सक्रिय अनुबंधन में चालक अंतर्नोद काम करता है। कैसे काम करता है? स्किनर के प्रयोग में भूख अंतर्नोद यानी भूख जो है वो चालक का काम करती है, प्यास जैसे होती है वो चालक का काम करती है, काम जो होता है वो चालक का काम करता है।
यदि चूहा भूखा ही नहीं रहता तो वो काम कैसे करता, वो काम करने के लिए प्रेरित ही नहीं होता। तो, तो भूखे जो चूहा है, चालक का काम कौन कर रहा है, वो भूख कर रही है चूहे का, ठीक है। तो यहाँ पर यदि पूछा जाए कि अंतर्नोद चालक या प्रेरक, उससे क्या अभिप्राय है, तो जिस कार्य, जिस अंतर्नोद की प्राप्ति के लिए कार्य किया जाता है तो वही चालक कहलाता है। जैसे कि भूख को समाप्ति के लिए कार्य किया गया, वह था सक्रिय अनुबंधन, और भूख क्या है, वह चालक का कार्य करती है, वही कार्य करने को प्रेरित करती है। नेक्स्ट है आकार, जिसको शेपिंग भी कहते हैं। जब किसी अवांछित व्यवहार को आकार प्रदान करना, यानी अवांछित अवांछित व्यवहार को यदि आकार प्रदान करना हो तो उसे शेपिंग कहते हैं। कबूतर का पर्टिकुलर बटन पर पैर मारने के लिए आकार प्रदान किया गया पिंजरे में, ठीक है। तो जो कबूतर था, कबूतर ने जो क्रिया की, तो वह क्रिया करना, उसको भोजन की प्राप्ति कब हुई, जब उसने एक पर्टिकुलर बटन पर पैर मारना सीख लिया, ठीक है। तो पैर मार, मारना सीख लिया, तो यह आकार जो है वो पिंजरे में जो दिया गया वही, उसी को क्या कहते हैं, शेपिंग कहते हैं। कि जब किसी अवांछित व्यवहार को आकार प्रदान किया जाता है तो उसे ही शेपिंग कहा जाता है। नेक्स्ट है क्रिया प्रसूत अनुबंधन के निर्धारक। देखिए जो भी स्किनर की थ्योरी में जो भी उसके उपनाम थे मैंने सभी ऐड किए हैं, तो आपको सभी याद करने होंगे कि स्किनर की थ्योरी को सक्रिय अनुबंधन कहा जाता है, क्रिया प्रसूत अनुबंधन कहा जाता है, आर एस थ्योरी कहा जाता है, आर टाइप थ्योरी कहा जाता है। ये सभी आपको याद करने होंगे। क्रिया प्रसूत अनुबंधन के निर्धारक कौन-कौन से हैं, तत्व कौन-कौन से हैं। फर्स्ट देखिए प्रबलक। ऐसा कोई भी उद्दीपक या घटना है जो किसी वांछित अनुक्रिया के घटित होने की संभावना को बढ़ाता है। अभी हमने थोड़ी देर पहले क्या देखा था, आकार। आकार क्या था, अवांछित व्यवहार था, क्योंकि जानबूझकर एक आकार जो है वो पिंजरे को प्रदान किया गया ताकि कबूतर जो है वो क्रिया करे और पर्टिकुलर बटन पर पैर मारे और उसके बाद वह बाहर निकलकर अपने भोजन की प्राप्ति करे। और प्रबलक क्या है, यह वांछित अनुक्रिया के घटित होने की संभावना को बढ़ाता है। प्रबलक के भी दो प्रकार होते हैं, धनात्मक प्रबलक और नेक्स्ट है ऋणात्मक प्रबलक यानी रीइंफोर्समेंट। धनात्मक प्रबलक कौन सा है, पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट। वे प्रबलक जो आवश्यकता की पूर्ति करते हैं, जैसे भोजन हो गया, पानी हो गया, प्रशंसा हो गई, प्रतिष्ठा हो गई, ये सभी धनात्मक प्रबलक होते हैं। जब भी हमारी आवश्यकता होती है तो ये हमारी आवश्यकता की पूर्ति करते हैं। सेकंड है ऋणात्मक प्रबलक। ऋणात्मक प्रबलक नेगेटिव रीइंफोर्समेंट।
ऋणात्मक प्रबलक का अर्थ दंड से नहीं लगाया जाता है, पनिशमेंट से नहीं लगाया जाता है। जहां हमने देखा कि धनात्मक प्रबलक है तो हमारे जो भी आवश्यकता है उनकी पूर्ति कर रहा है, लेकिन ऋणात्मक प्रबलक है वो होते हैं जिनसे हम बचना चाहते हैं। एग्जाम्पल देखिए, दुखा, दुखदाई ठंड से बचने के लिए व्यक्ति ऊनी कपड़े पहनता है, तो यहाँ पर ऋणात्मक प्रबलक क्या है, वो दुखदाई ठंड जिससे क्या व्यक्ति बच रहा है और उसके लिए क्या पहन रहा है, ऊनी कपड़े। व्यक्ति खतरनाक उद्दीपक से दूर भागना सीखता है, क्योंकि जैसे ही खतरनाक उद्दीपक दिखाई देते हैं तो व्यक्ति क्या वहां से भाग लेता है, ठीक है। तो यह सीखता है वो ऋणात्मक प्रबलक के द्वारा। नोट देखिए, ऋणात्मक प्रबलन दंड नहीं है, दंड का उपयोग अनुक्रिया को कम करता है या दबाता है, पलायन की अनुक्रिया की संभावना को बढ़ाता है, ठीक है। तो ऋणात्मक प्रबलन एक दंड नहीं है, बल्कि जो क्रिया हो रही है वहां से उसको बचा लेता है, वहां से व्यक्ति को सेफ कर लेता है। अब हम देखेंगे, हमने सक्रिय अनुबंधन सिद्धांत देखा, हमने देखा कि जो स्किनर हैं उन्होंने अपने प्रयोग जो हैं वो किए। पहला स्किनर बॉक्स में किया चूहे को लेकर, दूसरा पिजन बॉक्स में किया कबूतर को लेकर। इनके हमने कई उपनाम भी देखे। अब हम देखेंगे कि सक्रिय अनुबंधन सिद्धांत की शैक्षणिक उपयोगिता क्या है, शिक्षा में इसका क्या प्रयोग है। फर्स्ट है, सक्रिय अनुबंधन सिद्धांत अच्छे परिणाम की दृष्टि से अध्यापक से यह अपेक्षा करता है कि वह सीखने की प्रक्रिया और परिस्थितियों को इस प्रकार आयोजित करे कि सीखने वाला उचित पुनर्बलन द्वारा निरंतर आगे बढ़ने को प्रोत्साहित होता रहा, होता रहे, ठीक है। तो सक्रिय अनुबंधन सिद्धांत से हमें यह मिलता है सीखने को कि यदि टीचर जो है वह सीखने की प्रक्रिया और जो भी कंडीशन है उसको इस तरीके से इस तरीके से आयोजित करे कि जो सीखने वाला होता है उसे बहुत ज्यादा क्या मिले, मोटिवेशन मिले, उस मोटिवेशन के साथ साथ वह आगे बढ़ने को प्रोत्साहित हो। सेकंड है, सक्रिय अनुबंधन सिद्धांत का प्रयोग व्यवहार परिमार्जन कार्य में बहुत अच्छी तरह से किया जाता है। नेक्स्ट है, विद्यार्थियों को अपने सही उत्तर की जानकारी सीखने के कार्य में सशक्त पुनर्बलन का कार्य करती है। जैसे कि मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था कि स्किनर की थ्योरी जो है वह किस पर, जब हम देखते हैं कि जब कोई व्यक्ति कंप्यूटर पर कार्य कर रहा होता है तो जैसे ही कंप्यूटर पर कार्य करता है, कार्य करने के बाद उसको फल की प्राप्ति होती है। जैसे ही वह फल की प्राप्ति होती है और उसके बाद फिर मोटिवेट होता है और फिर दोबारा से उस कार्य में करने में लग जाता है। तो कार्य करने के उपरांत जो रिस्पॉन्स मिलता है, कार्य करने के उपरांत जो उसे फल की प्राप्ति होती है और तो वह क्या कहलाता है? वही कहलाता है सक्रिय अनुबंधन का सिद्धांत। क्योंकि जैसे जैसे पुनर्बलन की प्राप्ति होती है कार्य करते वक्त, तो वह मोटिवेट करता है इंसान को आगे के कार्य करने की ओर। फोर्थ है, सक्रिय अनुबंधन में आंतरिक अभिप्रेरणा की अपेक्षा बाह्य अभिप्रेरणा को महत्वपूर्ण स्थान दिलाने का प्रयत्न किया गया है। आंतरिक अभिप्रेरणा की अपेक्षा, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि कई लोगों को आंतरिक अभिप्रेरणा नहीं मिलती है, वो खुद से मोटिवेट नहीं होते हैं। तो इसके लिए स्किनर क्या कहते हैं कि यदि बाह्य अभिप्रेरक जो होते हैं, बाह्य अभिप्रेरक को यदि इस महत्वपूर्ण स्थान मिल जाए तो, तो कार्य करने के लिए वह प्रेरित हो जाते हैं। तो आंतरिक अभिप्रेरणा की अपेक्षा बाह्य अभिप्रेरक को सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस दी है सक्रिय अनुबंधन सिद्धांत ने। स्किनर ने शिक्षा के क्षेत्र में बताया है कि बालक अभि अभिक्रमित अनुदेशन से स्वयं क्रिया करके ही सीखता है। मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बताया था कि अभिक्रमित अनुदेशन का सिद्धांत जो है वो स्किनर के सक्रिय अनुबंधन सिद्धांत के ऊपर ही बेस्ड है, क्योंकि अभिक्रमित अनुदेशन क्या बताता है कि स्वयं क्रिया करके ही सीखता है। जैसे चूहा जो था उसने स्वयं क्रिया की, उसके बाद ही उसे भोजन की प्राप्ति हुई। कबूतर ने स्वयं क्रिया की, उसके बाद उसे भोजन की प्राप्ति हुई। तो यहाँ पर स्किनर यही कहते हैं कि व्यवहार यानी ऐसा व्यवहार जिससे कि व्यक्ति या बालक जो है वो स्वयं क्रिया करके सीखता है। तो यह सिद्धांत जो है वह इसी पर बल देता है।